जी आज हम अपना CFAP6 का जो लास्ट मिजर टॉपिक है CODE OF ETHICS इसको स्टार्ट करने जा रहे हैं CODE OF ETHICS इस एटेम्ट में पहली दफ़ा REVISE 2019 एक्जैमीन होने जा रहा है हमारे कुछ स्टूर्ट ऐसे होंगे जिन्होंने शायद इससे पहले CODE OF ETHICS 2015 स्टुड़ी किया होगा और कुछ स्टूर्ट ऐसे होंगे जो के FIRST TIME CODE OF ETHICS परढ़ रहे हैं तो 2019 ही वह स्टुड़ी करेंगे जिन स्टूर्ट ने 2015 CODE स्टुड़ी किया है उनके लिए एक दोश चीज़े मैं आपके साथ शेयर करता चलू CODE OF ETHICS REVISE 2019 वरियन है इसमें कोई बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट चेंजिस नहीं है 2015 के मकाबले में स्टूर पाइंट उफ्यू से जो बेसिक जो कंसेप्चिल फ्रेमवर्क है वो सेम है उसी तरह फंडामेंटल प्रिंसिपल्स हैं वही थ्रेट्स हैं सेफ़गार्ड्स में आके कुछ चेंज़े तो रफली अगर एस्रिमेट लगाया जाए तो तकरीबन 20% के करीब समझ लेजिए के change of material बाकी 80% material जो है concepts 80% concepts वो ही है जो 2015 में थे तो हाला कि 2015 examinable नहीं absolute हो गया है लेकिन उसके almost 80% concepts आपके लिए still relevant है इसलिए अगर 2015 आपने study किया हुआ 2019 को cover करने जा रहे हैं तो आपके लिए काफी helpful थाबित होगा code of ethics में से confirm question होता है हमारा और code of ethics को cover करने की approach हमारे बाकी के subjects को cover करने की approach से different है बाकी के जो topics होते हैं बाकी के जितेंबी topics हमने अडिट में पड़े उन में आपको approach क्या मैंने सिखाई कि आपको material provide किया गया notes वगरा दिये गए और आप से मैंने ये कहा कि आपने notes की शकल में जो concepts आपको बताएंगे हैं आपने उनको cover करना है सब को समझता है फिर उसके बाद past proper की practice करना है उसके बाद still अगर आपके बाद time हो ISS को पढ़ना चाहें पढ़ सकते हैं वरना ISS को read करने की जरूरत नहीं लाजमी नहीं है अगर आपके पास time है पढ़ना चाहते है जरूर पढ़े मैं मना भी नहीं किया मैंने लाजमी नहीं code of ethics में याद रखिए code of ethics को study करना read करना आप लोगों के लिए लाजमी है इसमें आपको वैसे notes नहीं provide किये जाएंगे जैसे दूसरे topic से provide किये जाते थे इसमें आपको reason code of ethics से cover करना पड़ेगा topic को क्योंके जो situations आएंगी वो basically code of ethics में से test होंगी और आपने ये वाहिड topic है जिसमें लाजमी जो handbook है उसको use करना है हाँ उसमें मैं जब जैसे topic cover करता जाओंगा आपको बताता जाओंगा आपने relevant जो paragraph है जो आपको बताएंगे आपने उनको read करते जाना है और highlight करते जाना है जो भी उसमें हम चीज़ें होगी तो एक चीज़ेंसे में रखेगा हमारा code of ethics य अप्रोच डिफरेंट होगी इसमें हम handbook यूज़ करेंगे आपके पास handbook होनी चाहिए अगर आपके पास नहीं है iCAP की website से आप डाउनलोड कर सकते हैं print लिक्रवा सकते हैं लेकिन exam में लेके जाने के लिए आप बाद में buy कर लेजेगा आजकल शायद वो physical book जो है वो accessible नहीं है physical libraries में available नहीं है probably लेकिन जैसे ही available होती है आप buy कर लेजेगा तब तक आप soft copy से काम चला सकते हैं या print लेके भी काम चला सकते हैं लेकिन जो original जिन students के पास handbook code of ethics है वो उसके उपर underlining करें highlight करें उसके उपर कोई चीज लिखे ना ठीक है नोट ना कीजेगा क्योंकि आई कैप इस चीज को open book examination में मना करता है तो पहली चीज जो मैंने आपको सिखाई एहम चीज वो यह कि हम code of ethics यूज करेंगे इस पूरे topic के दुरान में दूसी चीज यह जो हमारा code of ethics वाला portion होगा इसमें हमने इसमें number of lectures थोड़े ज्यादा रखे है duration of lectures कम रखी है इसकी वज़ा यह है कि थोड़ा थोड़ा करके हम इसको cover करेंगे और साथ-साथ practice करते जाएंगे यह हमारे लिए ज्यादा बहतर है बजाएए कि मैं 2-3 गंटे की 2-3 classes जो है रिकार्ड करवा कि आप तक provide कर दूँ और उसमें बहुत ज्यादा material cover हो जाए वो थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा आपके लिए absorb करना तो दूसरी चीज़ जो आपने समझनी है वो यह कि number of lectures थोड़े ज्यादा होंगे 6-7 lectures होंगे और इनकी duration comparatively कम होगी तकरीबन एक घंडे के असपास होगे तो अभी study करते हैं बिसके analysis करना देखें मैं फोरण ऐसे नहीं कर रहा कि आपको technical concepts की तरफ लेके चला जाओ या पास्ट अपर के questions की practice कराना शुरू कर दूँ हमारा जो आज का lecture है ये एक तरह से code of ethics के साथ introduction है ठीक है इसमें कुछ technical concepts भी add होंगे लेकिन basically इसमें introduction होगा के code of ethics का structure जो है वो किस तरह का है तो code of ethics जहन में रखेगा 2019 applicable है हमारी attempt के लिए जो के है summer 2021 उसके लिए code of ethics को जब आप खोलेंगे देखेंगे प्राना code of ethics में और नए code of ethics में मैं कभी कबार difference भी बताता जाओंगा आपको जिन students 2015 पढ़ा है यह सिरफ उनके लिए difference होगा बाकि जिन students 2019 फर्स टाइम पढ़े हैं उनके लिए इस difference को समझना जरूरी नहीं है एक छोटा सा difference ही है कि पहले code of ethics जिन पार्ट में divided था उन्हें part ABC के साथ डिनोड करते थे अब part 1, part 2 और part 3 के साथ है तो जब आप code of ethics को खोलेंगे आप देखेंगे code of ethics को चार बड़े हिस्सों में divide किया गया है चार बड़े हिस्सों में divide किया गया है एक है यह major यह top down approach के साथ मैं आपको सिखा रहा हूँ सबसे पहले उपर क्या चीज़ है फिर उसके बाद नीचे फिर उसके बाद नीचे क्या चीज़ है code of ethics 2019 चार बड़े हिस्सों में part 1, part 2, part 3, part 4 यह parts क्या है यह समझना हमारे लिए ज़रूरी है ताकि exam में जब question आए तो हम देख सके कि हमने किस पार्ट में जाना है याद रखे यह part है basically nature of engagement से relate करते है कि आप किस तरह की engagement परफॉर्म करने जा रहे है code of ethics जहन में रखेगा code of ethics और्ड़ेट पे भी apply होता है review पे भी apply होता है assurance engagement भी apply होता है other assurance engagement और non assurance engagement भी apply यानी chartered accountant practically every engagement पे apply होता है चाहे वो assurance engagement हो चाहे non assurance engagement हो जो part A है यह basically general part यह हमें conceptual framework बताता है code of ethics के बारे में basic information देता है basic concepts हमारे build करता है general part फिर जो part 2 है वो है for chartered accountants in business chartered accountants in business chartered accountants in business कों से है देखे एक है audit firm जिसमें partner है manager है और दूसरा staff members है audit firm और एक party है assurance engagement है client जिसमें CEO है directors है CFO है accounts manager है बगएरा बगएरा जो अगर आप table के इस side पे हैं यानि audit team में professional practitioner है तो आपके लिए code of ethics का part जो अपली के आपको कहा जाएगा CA in practice in practice का मतलब ऐसे chartered accountants जो के practice में है practice means audit firm का हिस्था है वो audit firm में किसी भी position पे हो सकते हैं आप आप partner की position पे हो सकते हैं manager की position पे हो सकते हैं आपको CA in practice कहा जाएगा और अगर आप table के दूसरी side पे हैं या नी फर्स कीजिए आप किसी business के मालिक है या किसी business के employee है ठीक है CFO है कहीं पे CEO है या इवन आपका अपना business है तो आपके लिए जो part applicable है वो है CA in business Chartered Accountant in business ठीक है ये employee side पे है employee organization वाली side पे है यानी client side पे ठीक है और अगर आप practitioner side पे है प्रैक्टिस कर रहे है तो आपके लिए CA in practice वाला portion relevant होगा तो अब देखिए General concepts ये हर तरह के Chartered Accountants के लिए relevant है हर तरह के Chartered Accountants पढ़ने है चाहे वो audit वाली side पे है चाहे वो organization वाली side पे है हर तरह के Chartered Accountants के लिए ये concepts को understand करना लाजमी है अच्छा अब Chartered Accountant के अब सामने बहुत सी options होती है वो auditor भी हो सकते हैं वो counter भी हो सकते हैं अगर वो किसी firm में audit firm का हिसा है वो practitioner है अगर वो किसी जगा पे CFO के तोर पे काम कर रहे हैं वो client का हिसा है employee organization का अगर वो organization का हिसा है audit firm का नहीं practice में नहीं है तो उन्हें कहा जाता है Chartered Accountant in Business इसको यू समझिये कि ये है code of ethics as applicable on accountants accountants यानि जब कोई Chartered Accountant accounting profession को join करता है audit profession को नहीं practice को नहीं accounting profession को join करता है या किसी business organization को join करता है तो उसके लिए ये part applicable होगा normally जब आप accounting के subjects पढ़ते हैं उसमें भी code of ethics पढ़ते है audit के subject पढ़ते हैं उसमें भी code of ethics पढ़ते हैं लेकिन दोनों आपने नोट किया है, दोनों की application डिफरेंट है, जब आप audit में code of ethics पढ़ते हैं, तो आपको कहते हैं, आप audit partner है, आप engagement partner है, आप team member है, team का हिस्सा है, इस तरह से case study set करता है, लेकिन जब आप counting paper में code of ethics study करते हैं, तो उसमें आपको different position पर बिठाता है, वो कहते यह हमारे subject से irrelevant है, cfaf 6 के paper में आप से इस part की कोई application नहीं पूछेगा, हाँ cfaf 1 जब आप पढ़ने होंगे, फिर शायद आप से इसकी application पूछे, फिर आप से practice की application नहीं पूछेगा, ठीक है, तो cn practice है, code of ethics as applicable in audit, cn business है, code of ethics as applicable in accounting, तो चुक्के इसमें Chartered Accountant जो business में होते हैं, उनको पर applicable है, इसलिए यह cfaf 6 में not applicable होगा, हम इसको नहीं पढ़ेंगे, यह आपके accounting के teacher, जो accounting के subject होगा, उसमें आपको पढ़ाएंगे, इसका मतलब है, यह हो गया हमारे syllabus से out, यह पढ़ना है हमने, part 1, part 2, नहीं पढ़ना, सर्फ सिमिलर हो सकते हैं, लेकिन application different होती है, इसलिए यह हम नहीं पढ़ेंगे, फिर इसके बाद आते है, CA in practice, CA in practice कोन होता है, जो के firm में काम कर रहे हैं, वो partner भी हो सकता है, कोई भी service, professional services provide कर रहे हैं, अच्छा, again, जो practice में CA, वो चुके different types of services provide कर रहे होते हैं, different types of services provide कर रहे होते हैं, अपने clients को, उन में हो सकता है, कुछ ऐसी services हो, पास किजिएगा, तो जो chartered account practice में है, आपको पता है, practice में वो दो तरह की services provide कर सकते हैं, assurance services, non-assurance services, assurance services के अंदर further audit engagement है, review engagement है, और other assurance services है, यह हम ISAs पढ़ चुके हैं, audit, other ISAs, ISA 200, 300, 400, 700 तक 800, फिर उसके बाद review engagement, 2400, 2410, फिर उसके बाद other assurance engagement ही हमने बढ़ा, 3000 की series, 3400, 3420 बगारा बगारा, तो हमारी जो nature of engagement है, उस लहाँ से code of ethics को divide किया गया है, जो practice में chartered accountant है, उस पे part 3, हर तरह के chartered accountant पे apply होगा, यानि वो कोई भी service provide कर रहे हैं, चाहे assurance services चाहे non-surance services, part 4A, audit or review services provide करने वाली engagement पे apply होगा, और other assurance services जो हैं, यानि 3000, 3400 बगारा, कोई भी auditor review के लावा, उसके उपर part 4B apply होगा, part 4B apply होगा, यह nature of application of code of ethics समझ लेजिए, फिर से quickly review करते हैं, code of ethics को कुछ हिस्सों में divide किया गया है, क्यों divide किया गया है, depend करता है, इसका कुछ हिस्सा apply करता है, ऐसे chartered counters पे जो practice कर रहे हैं, कुछ ऐसे chartered counters पे जो business organization का हिस्सा है, फिर इसके बाद जो firm में chartered counters practice कर रहे हैं, इन में कुछ code of ethics का part ऐसा है, जो के हर engagement पे apply होगा, कुछ ऐसा है जो audit and review engagement पे apply होगा, और कुछ ऐसा है जो के other insurance engagements पे apply होगा, अब इसमें code of ethics का part 1 किन पे apply होता है? Code of Ethics का Part 1 हर तरह के Chartered Accountants पर हर तरह के Chartered Accountants पर यह हमने कवर करना है Part 2 कि इन पर अपलाई होता है वो Chartered Accountants जो Business Organization का हिस्था है हमारे Paper के Scope से बाहिर है, Audit के Scope से बाहिर है यह हमने कवर नहीं करना जो Chartered Accountants प्रैक्टिस है उनको कवर करेंगे यानि जो Practitioners है C.A.F.M. का हिस्था है अब इन में भी कोई Code of Ethics का एक portion ऐसा है जो हर तरह की Engagement पे अपलाई हो रहा है यह अब Nature of Engagement के लिहास यह Application है ठीक है? यह उपर जो थी वो Profession के लिहास यह Application थी कि आपने किस Profession किस फिल्ड को चूज किया Chartered 100 ने नीचे Engagement के लिहास यह Application है हर तरह की Engagement चाहें Assurance है चाहें Non Assurance है उसके उपर Part 3 अपलाई होगा Assurance Engagement है उसमें Auditor Review है Part 4 अपलाई होगा और Auditor Review के लावाद Assurance Engagement है 4 भी अपलाई होगा अब सुनिये हमारे Slayer Bus के मताबिक Part 3 अपलीकेबल है हम कवर करेंगे क्योंकि यह Auditor Engagement पे भी अपलाई होता है Review Engagement पे भी और बाकी की शुरूस Engagement है हर तरह की Engagement पे Part 4 अ Auditor Review यह हमारे लिए Most Important Part है पूरे Code of Ethics में जो सबसे एहम पार्ट है हमारा वो यह है क्योंकि एक्जायम में जितने भी अभी तक उसकी प्रैक्टिस है जितने भी Questions उसने बनाए है वो Audit या Review के Context में बनाए है बलके ज्यादातार Audit Engagement के Context में बनाए है और जो 4B है हाला कि हमारे Audit पेपर का हिस्सा है लेकिन Examiner, Audit और Review के इलावा Other Engagements को टेस्ट नहीं कर रहा पास में इसकी प्रैक्टिस नहीं है टेस्ट कर रहा है और अगर वो टेस्ट करता भी है फर्ज कीजिए वैसे तो चांसे जहीं हैं कि वो नहीं कर लेकिन फर्ज कीजिए अगर टेस्ट करता भी तो 4B के कंसेप्ट्स वो ही हैं तकरीबन जो 4A में ठीक है क्योंकि ये भी शोरूस अंगेजमेंट है ये भी शोरूस अंगेजमेंट है फरक सिर्फ या कि Audit और Review है Historical Financial Statements ये Other Financial Information होगी इसे लिए हम Part 4B को भी Cover नहीं करेंगे क्यों कवर नहीं करेंगे जहन में रखेगा एक रिजन ये है कि एग्जमेंट और रिव्यू की इंगेजमेंट में टेस्टिंग करता है Other इंगेजमेंट में टेस्टिंग नहीं करता दूसरा पार्ट 4B में जितने भी Concerts हैं इवन वो सारे हम 4A में Cover कर लेता है तो यहां पे अगर हम इसको पढ़ेंगे तो डुप्लीकेशन ओफ वक हो रहा होगा तो यह हमारा structure था जो मैंने आपके साथ explain कर दी और सबसे अहम चीज़ जो आपको बताई वो यह कि हमारे लिए exam point of view से जो 4A पार्ट है यह सबसे अहम है अब अगली बास सुनेजिए आज के दिन में आपने जो सबसे अहम काम करना है जो सबसे अहम काम करना है वो सबसे आसान है क्या हर पार्ट के नीचे मैंने page number लिखे हुए आपने note किया होगा आपके लिए यह page number याद करना लाजमी है लाजमी है आप code of ethics में चाहिए और कुछ भी याद ना करें लेकिन यह page number याद करना लाजम यह page number आपकी linking बनाएंगे exam के question की code of ethics में जिस जगह पे solution है उसके साथ और आपको पता है exam में सबसे अहम चीज़ यह है के question हमारे सामने आया फोरण हमें पता चल जाए code of ethics में किस जगह पे लिखा हुआ है यह skill सबसे अहम है और यह skill develop करने के लिए page number याद करना लाजमी है यह page number आपको link bridge बना रहा है exam के question में और उसका solution code of ethics में किस जगह पे मजूद है उसमें तो आपने जिन topics को जिन areas को जिन parts को हमने cover करना है ना इनके page number लाजमी याद ओने चाहिए हो सके तो बाकी के भी याद कर लें अहत्यातन अहत्यातन कहा रहा हुँ बाकी के भी याद कर लें तो बहतर है जिन parts के हमने cover करना है उनको तो आपको लाजमी याद दोने चाहिए part 1 आएंदा जब कभी मैं आपसे पुछू हूँ हाँ code of ethics part 1 क्या बताया हुआ है आपको पता हो general concepts बताता है मैं पुछू हूँ को अचा part 1 किस पे applicable है आपके सर हर chartered accounters पे applicable है अचा part 1 में जो concepts discuss हुए है वो किस page पे list बनी हुई है सर page number 10 पे list बनी हुई है फिर मैं आपसे पुछू part 2 ये किस पे apply होता है सर ये सिरफ उन chartered accounters पे apply होता है जो कि business side पे है अचा इस पे जो concepts apply होते है उनकी list किस page पे है 27 पे ठीक आगे चलता है पार्ट 3 किन chartered accounters पे apply होता है किस पे apply होता है ऐसे chartered accounters पे जो के practice का हिस्सा है profession का हिस्सा है business side में नहीं है वो practice side पे है और part 3 practice में हर engagement के उपर part 3 apply होगा अच्छा इसके concepts किस page पे है age number 68 पे फिर part 4 4A में और 3 में क्या फरक है 3 हर engagement पे assurance हो या non assurance हो 4A ऐसी assurance engagement में जो audit हैं या review है 4B ऐसी assurance engagement जो other than audit हैं रिवी हुआ इसका मतलब है अगर exam में फर्स कीजिए वो हमसे कोई non assurance engagement पे ethical issue बता देता है तो कहां पे जाएंगे non assurance engagement है और कोई ethical issue आ गया कहां जाएंगे part 3 में audit में उसने बताया कोई ethical issue आ गया कहां जाएंगे 4A के किस सफ़े पे किस सफ़े पे page number 124 तो ये page number आपको याद होना last way parts याद होने और हर part का page हर part में cover क्या कर रहे हैं और उसका page number क्या है ये आपको पता होना चाहिए अब हम वापिस आते हैं start करते हम part 1 से part 1 page number 10 ये हमें क्या बताता है ये हमें conceptual framework बताता है कि code of ethics logically कितने हिस्सों में divided है या कोई भी अगर ethical issue arise होता है हमने किन steps में उसको address करना है respond करना है code of ethics कहता है सबसे पहले तो fundamental ethical principles होते है start code of ethics कह यहां से होता है कहता है कुछ principles हैं जो हर chartered accountant को comply करना जरूरी है मानना समझना और उसको पर عمل करना जरूरी है यानि कुछ असूल है जैसे जो बड़े लोग होते हैं वो असूल पसंद होते हैं असूलों की जिन्दगी गुजारते हैं तो उसी तरह जो chartered accountants होते हैं इनके भी कुछ असूल होते हैं professional life में वो असूल क्या है वो यह पांच असूल है integrity, objectivity, professional competence and due care, confidentiality, professional behavior अच्छा अब देखिए, इसके साथ-साथ मैं जब कोई concerns पढ़ाऊंगा आपको तो अकसर section साथ मैं mention कर दिया करूँगा इसका यह मतलब हरकी नहीं आप में section जबानी याद करना है जबानी याद करने को आपको सिर्फ एक चीज़ कही है मैंने कुछ pages की list, part 1 किस page पे है list, part 2 की list किस page पे है, 3 की किस पे है, 4a की किस, 4b की किस पे यह सिर्फ page नमर याद करने है, आगे section सिर्फ आपको link करवाने के लिए कि जब आप यह concern मैंने समझा है इसको read करना है आपने, तो code of ethics में किस जगा पे जाके read करेंगे तो यह section 110, part 1 में section 110 से लेके 115 तक, तो five fundamental principles हैं, यह principles काइफ लेवल पे आप detail में study कर चुके हैं, मैं यहाँ पे repeat नहीं करवाँगा, क्योंकि यहाँ पे इस class का मकसद CAF level का knowledge आपका revise करवाना नहीं है, अगर आपके पास CAF level के notes पढ़े हुए हैं, बहुत अची बात नहीं है, कोई मसला नहीं है, आप code of ethics पढ़े हुरिजिनल, वही बात हैं जो आपने CAF level में पढ़े हैं तो integrity, briefly मैं discuss करता जाता हूँ ताके concept refresh हो जाए, integrity का मतलब क्या है, जो Chartered Accountant है, straight forward, honest, truthful रहें, अपनी dealing में, जूट ना बोलें, objectivity का मतलब क्या है, objectivity का मतलब यह है, कि वो without any bias अपनी service perform करें, यानी service perform करने में उसे client को undue favor या undue adverse नहीं होना चाहिए client से, independent रहें, neutral रहें, objective रहें, without any bias decision making करना यह objectivity कहलाता है, professional competence undue care, competence का मतलब क्या है, कि आप वही काम, जो काम accept करने जा रहें, कि हाँ मैं करता हूँ, अगर आप में वो knowledge, वो skill है, तो आप उसको accept करें, competence का मतलब required knowledge and skill, किसी भी काम करने के लिए, और मेरे पास फर्ज कीजिए required knowledge and skill है, मतलब competence है, लेकिन फिर मैंने engagement को accept करने के बाद, उसको सही तरीके से perform भी different assurance engagement, non-surance engagement study किये, हर engagement का जब आप start करते थे, पहला start यहाँ से होता है, accept and continuous procedure, अगर आप में यह यह चीज़े हैं, यह देखो, तो फिर आप accept कर सकते हैं, वर्दा accept नहीं कर सकते हैं, तो professional competence and due care का तालुग इस इस से है, कि आप कोई भी engagement आपके पास आए, पहले आप evaluate कर ले आप competent enough हैं, उसको perform करने के लिए, और फिर अगर accept कर लें, उसके बाद उसको standards के मताबिक perform करें, confidentiality, आपको अपने client को service provide करते वे client की कोई भी information मिले, आपने इसको confidential लखना है, ना किसी को disclose करना है, ना personal benefit के लिए use करना है, confidentiality में दो चीज़े हैं, सिरफ यह disclosure से relate नहीं करता use से भी relate करता है, हाँ, कुछ exceptions हैं, कुछ exceptions हैं, जब आप confidentiality principle को bypass कर सकते हैं, नहीं confidential information third parties को disclose कर सकते हैं, वो exceptions कौन सी हैं, जब for example law require करें, जब client permission दे दे, जब ICAP का, यह SECP का को quality control review चल रहा हो, investigation चल लिए हो, बगएरा बगएरा, तो confidentiality की कुछ exceptions भी हैं, यह जहन में रखिएगा, कैफ में आपको याद होगा, exceptions के उपर हम बज़र दिया करते थे, और professional behavior, यानि client के साथ आपने courtesy से behave करना है, professionally, यह हमारे fundamental ethical principles हैं, जो दुनिया के हर chartered accountant को, चाहे वो practice में हैं, चाहे वो business में हैं, चाहे assurance engagement है, चाहे non-assurance engagement ह तो इन principles को पूरा करना है, यहां तक inquiry करते हैं, आगे जलते हैं, लेकिन इन principles को पूरा करना इतना असान नहीं है, ताहिर असुलों के साथ जिन्दगी गुजारना मुश्किल काम है, बहुत सी situation ऐसी आती हैं, जब असुलों के उपर compromise हो सकता है, हम compromising situation में आ जाए, इसी वज़ा से हमारे लिए code of ethics को comply करना मुश्किल हो जाता है, इसे हम कहते हैं threats, exam point of who से principles और threats, इन दोनों में से threat वाली situations, यह वाला portion ज्यादा हैं, क्योंकि वो exam में कहाने start ही threats से करता है, बहुत यह situation है, बताओ इसमें क्या करना, threats, threats का मतलब क्या, ऐसी situations, ऐसी circumstances, जिन की वज़ा से हमें fundamental ethical principles को comply करना मुश्किल हो जाता है, अच्छा, अगर हमें threats को face करना पड़ता है, practically, step by step हमारी approach क्या होगी, सुनिए, code of ethics approach बताता है, कहता है, सबसे पहले आप यह देखिए, कि threats को identify कीजिए, identifying threat, step number one, कहीं पे भी कोई ऐसी situation arise हो गई, जिस भी आपके लिए fundamental ethical principles को comply करना मुश्किल है, सबसे पहले देखिए, threat कौन कौन से violate हो रहे है, threat कौन कौन सा involve हो रहा है, इस situation में, total 5 तरह के threats है, हमने देखना है, इस situation में, क्या कोई एकी threat है, या 2 threat है, या 3 threat है, ठीक है, maximum 3 threat तक होते हैं, इससे ज़्यादा threat नहीं जाते हैं, लेकिन में भी कभी कोई ऐसी situation आज़ जिसमें शाहिए 3 से ज़्यादा threats भी इन्माल वह, लेकिन exam में, code of ethics में, जितनी भी situations हैं, उनमें, नर्मली, एक, दो, तीन, एक, दो, तीन, इतने threats होते हैं, कम से कम एक, ज़्यादा से ज़्यादा 3, लेकिन मों जाहरे कोई से भी threat हो सकते हैं, तो हम threats की अब type पढ़ते हैं, self interest threat क्या होता है, यह भी again मैं briefly discuss कर रहा हूँ आपके साथ, ताके concepts refresh हो जाएं, ठीक है, बाकी अगर आप मजीद इसको detail में पढ़ना चाहते हैं, आप calf level का material भी use कर सकते हैं, और code of ethics को से भी reading कर सकते हैं, बहतर है code of ethics से reading करें, concepts वही हैं, आप comfortable होंगे, मैं चाहता हूँ आप code of ethics से साथ जितना comfortable हो उतना बेतर है, तो self interest threat का मतलब क्या है, जब हमारा client के साथ कोई पैसों का लेना देना होगा, relationship होगा, interest involved होगा, financial, self interest threat का मतलब financial, पैसों का, fees overdue है, client के shares लिया हूँ है, loan लिया है, loan दिया है, business relationship है, मिलके business कर रहे हैं, यह सारी जो situations है, self interest threat, self interest threat मतलब क्या, कि engagement team में से, किसी भी बंदे का, client या उसके किसी भी बंदे के साथ, पैसों का लेना देना हो, इसमें, छोटी से छोटी situation भी और बड़ी से बड़ी भी cover हो सकते हैं, जैसे, छोटी छोटी situation क्या है, कुछ हरसा गुजर गया, fees pay नहीं की, बड़ी से बड़ी situation क्या हो सकती है, business relationship है, हमारे partner का, client के CEO के साथ, और भी different situations है, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी इसलिए का, कि कुछ पॉस से आगे चलके, जब हम code of ethics की situation को पढ़ने होंगे, कुछ situation में threats कम significant होगा, कुछ situation में threats ज्यादा significant होगा, तो significance को सामने रखे, मैंने का, कि self interest threat बहुत सी situations हैं, जिन में self interest threat create होता है, कुछ situation में इसकी significance कम होगी, कुछ situation में significance ज्यादा होगी, अच्छा ये self interest threat पैसे involved हो, जब पैसे involved ना हो, relationship involved हो, family relationship, personal relationship, friendship, friends and family members, अगर team, engagement team में से, किसी भी team member के partner से लेके, junior team member तक, किसी भी team member के, client company में, कोई relationship है, कोई भी relationship, वो friend से लेके spouse तक, दर्मियान में जो भी, भाई, बेहन, वाल, दैन, चच्चा, पूपा, रिश्यता, जितने भी आते हैं, वो सारे आ सकते हैं, जब इस team member में से किसी का, इन लोगों में से, management में से किसी के साथ, कोई personal relationship होगा, family relationship होगा, तो उससर, familiarity threat arise होता है, familiarity threat और self interest threat में फरक है, familiarity threat बंदों के स्लोगों के साथ होगा, उसमें relationship involved होते है, self interest threat में पैसे involved होते हैं, फिर self review threat, self review threat में अपना काम खुद चेक करना, self review threat कब arise होता है, जब हम client को कोई non insurance services भी provide करें, और फिर बाद में insurance services भी provide करें, जब engagement कोई auditor, CFM, practitioner, client को insurance और non insurance दोनों services प्रवाइड कर रहे हों, तो उस صورت में self review threat arise होता है, for example, हमारे client ने हमसे कहा, पहले, sir आप financial statements बनाते हैं, हमने का, बिलकुल क्यों नहीं बनाते हैं, हमने standard पुरा पढ़ा है, compilation engagement का, बिलकुल बनाएंगे, हमने financial statements बना लिए, बाद में उसने का, sir आप audit भी करते हैं, हमने का, बिलकुल क्यों नहीं, audit भी करते हैं, हमने आई ऐसे 200 से लेकिए, आई ऐसे 800 तक, सारे standards audit के पढ़ा है, audit भी करना आता है हमें, उसे का, लाए, audit भी कीजिए, अपनी बनाए हुई financial statements का, हमने खुद audit कर रहे हैं, अपना किया हुआ का, हम खुद review कर रहे हैं, threat arise हो गया, क्या threat, क्या पता नहीं हम सही तरीके से review कर सके के नहीं, सही तरीके से, उसको examine verify कर सके के, कही हम यह ना सोचे, क्यार हमारे हाँ से बनी है financial statement, ठीक होगी, दोबारा चेक करने की क्या जरू होता है, तो यह self review threat, अब आपके जिए में question rise होगा, क्या हम एक ही client को assurance और non assurance दोनों services provide कर सकते हैं, इसका जवाब है yes, लेकिन with some conditions, वह हम इस code of ethics में आगे चलके पढ़ेंगे, फिलहाल आप यह assume कर लिजिए, कि मैं जो कहा हूँ सही है, कि हम एक ही client को assurance और non assurance दोनों services provide कर सकते हैं, लेकिन कुछ cases मैं कर सकते हैं, कुछ मैं नहीं कर सकते हैं, जिन में कर सकते हैं, मैं condition के साथ हैं, conditions हम बाद में पढ़ेंगे, next advocacy threat, advocacy threat क मतलब क्या हता है, client के point of view को promote करना, advocacy threat or intimidation threat normally कम-कम situations है, कम situation discuss हुई है, code of ethics में की, ठीकिन exam point of view से बारा नहीं कवर करना है, advocacy threat मतलब client के point of view को promote करना, जैसे फर्ज कीजिए, कि अगर हम client के बिहाफ पे, client के litigation, client की अटकी हुई है, और हम client के बिहाफ पे, उस litigation में client को represent करते हैं, अफाज आपले FBR का कोई case है, advocacy तरह है, ठीक है, या हम as promoter client की investment को, client के shares को promote कर रहे हैं, Intimidation Threat का मतलब यह होता है, जब client हमें धंकी दे किसी किसम की, for example, वो हमें जल्द, वो कहें एक मीने के अंदर नरा, अपनी engagement को complete कीजिए, तो time कम दे रहा है, threat कर रहा है, या हमें कहें, अगर आपने qualified opinion दिया, तो आपको हम remove कर देंगे, एकले साल के लिए आइटर पाइंट ने करेंगे, यह हैं धंकी, intimidation threat, याद रहे हैं, intimidation में, a case study में, वो हमें कोई जान से मारने की धंकी नहीं देगा, वो किसी ना किसी professional corporate ल बगारा बगारा, यह intimidation threat, तो यह पांच तरह के threats हैं, exam में और practically जब कभी हमारे सामने कोई भी situation आई, ऐसी जिससे code of ethics की कोई problem create होती हो, step number one हमने सबसे पहले क्या करना है, हमने threats को identify करना है, threats identify करने का मतलब क्या है, कि इस situation में कौन-कौन से threats identify होते हैं इन पांच में से, कोई एक, या कोई दो, या कोई से तीन, कौन-कौन से, यह जानना ज़रूरी है, यह याद रखे, इसलिए जानना ज़रूरी है, ताकि इसके बाद हमने जो action लेना है, वो हमारे threats पे depend कर रहोगा, जिस तरह के threat, उस लि कमेंट करता हूं, कि यह कुछ हमने identifying threats में बता दिया हुआ, आपको reference, 120, यह कौन से, 6A2 लिखा आपने, यह देख लिजएगा, code of ethics में, जो भी reference है, A3 और A4, 6A2 होगा, मेरा है, अच्छा, अभी मैं आपको इसकी numbering भी समझाता हूं, numbering मैंने structure आपको समझाना है, भी पहले मैं base develop कर लूँ, क्यूंकि मैं बताया था, top-down approach से चलना है, पहले मैं पता, उपर-पर से code of ethics से किसे से में क्या discuss हुआ है, और चलता कैसे structure कैसे है, आज के lecture में मैंने आपको structure explain क फिर threats, threats हमें identify कर लिए, अच्छा, यह दो threat होंगे, कौन कौन सा होगा, self-interest threat or familiarity threat, for example, अब क्या करना है, threat को evaluate करना है, evaluate करना का मतलब क्या अंदाजा लगाना, कि यह insignificant है कि significant है, क्योंकि कुछ threats ऐसे होते हैं, जो ब्राए नाम होते हैं, ठीक है, जिनके लिए कोई specific action लेने की जरूत नहीं है, जैसे कुछ बीमारिया ऐसी होती है, जिनके लिए, कुछ इतनी insignificant होते हैं, उनके इलाज करने की जरूत नहीं होते हैं, जैसे, for example, अगर कभी हम ठके हुए हो, जिसम दर्द कर रहा है, या सर दर्द कर रहा है, तो नॉर्मले इसके लिए हम डक्टर के पास जाते हैं, हम क्या करते हैं, चाहे का कब पितनी हैं, थोड़ी देर रेस्ट करते हैं, सोते हैं, उठते हैं, बिल्कु ठीक होते हैं, लेकिन कुछ बीमारिया ऐसी होती हैं, जिनके लिए action लेने की जरूत होते हैं, तो उसी तरह, threats identify कर लिए हमने, कुछ threats ऐसे होंगे, जिनक करने के बाद किसली कर रहे हैं? ताकि पता चले, threat Is Significant or Is Significant? Insignificant is, जरूद होने का मतलब यह मतलब यह है, इसके ओपर कोई action लेने की जरूत नहीं है, इसको ठोड़ा सा थ्रेट है, इसको as it is र्हने दे, कोई action लेने की जरूत नहीं है, significant threat का मतलब क्या है? कि थ्रेट बड़ा है इसके उपर कोई एक्षिन लेने की ज़रूत है अच्छा थ्रेट से इडेंटिफाई भी कर लिया पता चला सिगनिफिकेंट है अब क्या करना अब क्या करना थ्रेट को एड्रेस करना अच्छा यह तर्म्स अब जहन में रखिएगा तर्म्स क्यूंकि तर्म्स आपको बताएंगी कि किस लेवल पर हम कंसर्ट पढ़ रहे हैं कि identify treat evaluate threat address threat best America मतलब कुछ हो रहे मicket कुछ हो रहे मैं इड्रेस नभात को हो रहे ऐड्रेस्ट करना डाक्टर के बागे डाक्टर साब यह मसलें इलाज कीजिए ठीक है क्या करना है Safeguard Threat को तीन तरीकों से Address किया जा सकता है एक Safeguard Actions to Eliminate Threat तीसरा Declined Engagement Declined Engagement इसको example से explain करता हूँ फर्ज कीजिए एक मरीज को डक्टर के पास लेके जाया गया ठीक है अगर वैसे चलने फिरने की वज़ए से टांग में दर्द हो जाती तो जाहिर है वो Insignificant Threat होता उसके लिए डक्टर के पास जाने की ज़रोत नहीं थोड़ा सा रेस्ट करते थकंदूर हो जाती लेकिन वो शदीद किसम का दर्द है औक्टर के पास किया? डक्टर क्या करें गा? सेफ़गाड का मतलब इलाज डक्टर कुछ प्रोसीजर पर फार्म करेंगा उस दर्द को ठीक करने के लिए वो प्रोसीजर कुछ भी हो सकते है हो सकता है कि वो कोई medicine दे दे, हो सकता है वो physiotherapy करे, हो सकता है वो कोई surgery करे, यह depend करता है, अच्छा यह है safe guard, safe guard क्या मतलब है, threats को कैसे हमने address करना है, यानि threat होगा, safe guard से वो threat कम हो जाएगा, वो दर्द जो टांगों में था, वो खतम हो जाएगा, बहुत हद तक कम हो जाएगा, यह safe guard, लेकिन बाज उकात ऐसा होता है, threat ज्यादा सिवेर होता है, safe guard से possible नहीं होता, कि वो ठीक हो सके, फिर क्या करना होता है, actions to eliminate threat, ऐसे actions लेने होते हैं, कि threat को खतम कर दिया जाएगा, अब threat को safe guard के जरीए से reduce नहीं करना, ऐसे action लेना है, जिसको खतम कर दिया जाएगा, बजाहिर आपको सुनने में लग रहा होगा, eliminate threat वाली situation बेहतर है, लेकिन यह बेहतर नहीं है, ठीक है, पहले हम safe guard की कोशिश करते हैं safe guard अगर ना हो, तो फिर हम eliminate threat की तरफ जाते हैं, यह ऐसी है, जैसे डाक्टर अगर समझेगा, हाँ, इलाज होने से, टांग ठीक हो जाएगी, वो इलाज करेगा, medicine देगा, फिजियो थरपी करेगा, ठीक है, कोई injection करना लगाएगा, कुछ थोड़, अल्किपल की surgery करेगा, लेकिन अगर उसे लगे, नहीं, यह शुगर का मरीज है, और जहर जो है, वो जिसम में पहलने का खतरा है, वो क्या करेगा, वो टांग काट देगा, यह है, eliminate threat, threat eliminate हो गया, लेकिन जाहिर है, टांग काटना कोई अच्छी option तो नहीं है, तो पहले safe guard, safe guard लिखने के बाद, end मे हम फिर लिखेंगे उसके बाद, कि अगर इन safe guard से threat eliminate नहीं हो सकता, तो फिर यह काम कर लो, ठीक है, लेकिन यह इतना पसंदीदा अमल नहीं होगा, लेकिन case study में solve करते हम उनने जाहरी लिखना होगा, फिर decline engagement, कुछ cases में ऐसा भी होगा, कि threat eliminate भी नहीं हो सकता, उसमें engagement को decline क करना होता है, जैसे फर्ज कीजिए, मरीज़ को बहुत देर से डाक्टर के बास लेके जाया गया, जहर पूरे जिसम में फैल चुका था, अब क्या करेगा, डाक्टर क्या करता है, तो कहता है नहीं ले जा भई इसको, इसको बसे दो तीन दें लेगे इसको खिलाए पिला, यह जब डाक्टर आपने एकसर बाज उकात सुना होगा, खबरोगरा में यह वैसे, कि डाक्टर आपने लेके जाए, कंडिशन ज्यादा खराब हो तो डाक्टर हाथ नहीं लगाता, यह हम पर मुदा बढ़ जाएगा, तो ले जए इसको किसी और जगा ले जाए, इंगेज कोशिश की, इसको अपने अडिट प्रफेशन के एक्जेंपल के साथ इस कंसेप्ट को डिसकस करते हैं, फर्ज कीजिए, अगर हमें यह पता चला, कि कोई टीम मेंबर हमारा एक टीम का जुनियर टीम मेंबर है, क्लाइंट पे उसका कोई रेलेटिव मेनेजर, उसका कोई र हमारा बंदा, उधर क्लाइंट का बंदा, दोनों की रिष्टेदारी है, फिमिलिर्टी थ्रट आगया, थ्रट क्या है, अच्छा सिक्निफिकेंट है, क्या करें, सेफ़गाट, सेफगाट में क्या किया जाएगा, ऐसे स्टेप्स लिए जाएंगे, के थ्रेट रिडिउस हो अच्छा, Code of Ethics में मुझे याद आगया, Common Sense अप्लाई होगी, आपने situation का Common Sense अप्लाई होगी, क्योंकि लाजमी नहीं हर situation वही आए, exactly उसी तरह जिसरा Code of Ethics में डिसकस रहा है, नर्मली उसी तरह आती है, लेकिन कभी कभार unseen situation भी आजाए, तो याद रखे, आपने कर Code of Ethics पढ दें, तो favor नहीं दे सकता, बिल्कुल ऐसा ही है, हम कहेंगे, यह safeguard अप्लाई करने से threat reduce हो गया, लेकिन फर्स कीजिए, situation को थोड़े से different करते हैं, इधर manager accounts, हमारा manager है, और दूसरी तरह CFO है, यह दोनों भाई है, अब देखे, इस situation में हम safeguard नहीं ले सकते कोई, क्यों नहीं manager ने तो सारी financial statement को review करना है, verify करना, check करना है, और दूसरी CFO भी पूरी financial statement के लिए liable है, अब हम अपने manager की responsibilities को restructure करके, उसकी responsibility को change नहीं कर सकते, क्योंकि responsibility को change करके, जो area देंगे, वो भी तो उसी threat के undercover हो रहा होगा, यहां पे फिर हम इसका मतब safeguard अपलाई नहीं, तो क्या कर सकते है वहला, यहां पे हम उस manager को team का हिस्सा ही ना बनाएं, किसी दूसरे को ले आएं, यह example action to eliminate threat, threat खतम हो जाएगा, हमने safeguard कोई नहीं अपलाए किया, हमने उस situation को bypass कर दिया, उस situation से exist कर दिया, ठीक, फिर अच्छ से CEO, यह दुनों भाई हैं, यह दुनों भाई हैं, अब पार्टनर को भी change करने से, अब तो change करने से भी मसला नहीं, क्यों, पार्टनर still firm में रहेगा ना, तो वो direct अगर engagement में नहीं भी है, वो indirectly, किसी ना किसी तरीके से influence हो सकता है, इस तरह कि अगर solutionarize हो, इसमें क्या करना है, decline engagement, engagement को ही accept नहीं करना, तो यह basically depend करता है, हम exam में जहन में रखेगा, exam में किसी भी एक situation में हमने safeguard, action और decline, इन सब को discuss करेंगे, significance के लिहास है, ठीक है, कुछ situation में safeguard apply होते हैं, कुछ में आप देखेंगे, पढ़ेंगे, safeguard के साथ उसने elimination threat की भी बात की होगी, और कुछ जो ज़्यादा swear है, उसमें decline engagement की भी बात की होगी, आपने तीनों को सब्सक्राइब, हर question में लाजमी नहीं के तीनों हैं, हो सकता है, किसी question में हम सिर्फ सेफगार्ट की बात करें, किसी question में हम directly elimination की बात करें, हमके safeguard possible यह से हो सकता है, लेकिन किसी भी situation के उपर आपने ready रहना ह तीनों options के लिए, उसमें लिखनी कितनी है, जितनी discuss हुई है, discuss कितनी हुई है, वो case to case vary करेंगी, लेकिन इन तीनों options में फरक मैंने आपको explain कर दिया, और आपको बता दिया, कि threat में हमने step by step तीनों को evaluate करना, इस option को भी इसको भी, तो अभी तक हमने code of ethics समझा, हमने पहले इसके चार parts देखे, हर part की अपनी लादलद application है, फिर हम सिरफ part one को हमने खोल के देखा, इसमें conceptual framework, basic concepts discuss किये गए हैं, कि code of ethics जो है, वो किस तरीक के से चलेगा, हमने पहले पता चला, five fundamental ethical principles हैं, फिर हमने पता चला कुछ threats हैं, फिर हमने threats में ये देखा, कि जब कभी कोई भी ऐसी situation हमारे सामने आती है, जिसमें कोई एक या दो या तीन threats आ रहे होंगे, हमने step number one क्या करना है, identify threat, step number two, evaluate threat, significant है कि insignificant, step number three, address threat, address threat में क्या है, safeguard, eliminate, decline engagement, इसके बाद आगे चलते हैं, अब मैं आपको structure of the code समझा रहा हूँ, आपके सामने इस वाद code of ethics होना चाहिए, ठीक है, मुझे हाड़ फार्म में नहीं मिल सका, तो हमने क्या किया, डाउनलोड करके print निगा लिया, तो इस वाद मेरे सामने print है, लेकिन आपके साफ, आपके पास handbook होनी चाहिए, वरना अ एक तो काम आपने आज ये करना है, जो मैंने page number लिखवाई हैं आपको, आपने उदर जा कि उस लिस्ट को पढ़ लेना है सिरफ, और कुछ नहीं करना, समझना भी नहीं है, पढ़ लेना है, अलफाज के साथ familiar हो जाएं, और कम अज़ कम मैंने जो आपको बड़ा structure समझा है ना major structure, code of ethics के ये 4-5 हिसे हैं, ये आपको पता चल जा कि वाकिए सही है, सही बात की थी मैंने, वैसे ही लिखे हुआ है, ये बहुत एहम है क्योंकि exam में nature of engagement समझना जरूरी होता है, और फिर उसके बाद list पे जाना, ये पहला फैसला होता है सही जो अगर आप कर लें 25% आप के दिन में, ये चार ये जो पेज नमबर मैंने आपसे कहा है, ये याद कर लिए ना, तो समझ लीजिए, conceptually, आपका code of ethics 25% solve है, exam में इतना ही अहम होता है, सही नतीजे पे पहुंचना, फिर इसके बाद, जो code of ethics है, इसका structure क्या जी, structure समझ लीजिए, structure, इसके चार parts है, वो मैंने भी आपको बता दिया, part 1, सारे के सारे charter counters के लिए, part 2, जो business में है, part 3 और 4, जो practice में है, इन में से part 3, practice में हर engagement के लिए, 4A, audit and review के लिए, 4B, other than audit and review, show business engagement के लिए, चार parts में divided है, ये clear हो गया, इसके बाद, हर part में कुछ section और subsection है, हर part में कुछ section, section और subsection क्या है, ये headings है, headings है, जैसे अगर आप देखें, फर्ज कीजिए, कोई भी, मैं part को लेता हूँ, ये लिजिए, मेरे सामने आगया, ये page 93, इसके ऊपर है section 340, ये किस पार्ट का है, मुझे नहीं पता, वो बैग, पता चले का context से, लेकिन ये section लिए section लिए section के नीचे कुछ headings लिखी है, inducements including gift and hospitality, introduction, requirement, journal, ये section, section है, inducement including gift and hospitality, ये caps में लिखा हूँ, बड़ी ABC में लिखा हूँ है, ये section है, और फिर इसके नीचे जो छोटी ABC में लिखा हूँ है, introduction, requirement, application वगारा, ये सब section है, ये सब section है, तो code पहले part, चार parts में divided है, फिर उसके बाद हर part divided है, कुछ section और सब section में है, फिर, हर section ये सब section के अंदर paragraph है, और ये हैं हमारे लिए एहम काम के, बाकी तो सिर्फ linking के लिए ज़रूरी होता है, एक्जैम में क्या होगा, आप question पढ़ेंगे, पहले देखेंगे, मुझे चार्डिट कांटर बना रहा है, का मुझे कांटर बना रहा है, फिर देखेंगे, ये audit engagement या review engagement है, या कोई other assurance engagement है, इस decision के बाद, आप इस फैसले पे पहुंच जाएंगे, कि question किस पार्ट पे base कर रहा है, 1 पे, 2 पे, 3 पे, 4 A पे, 4 B पे, इस पहुंच जाएंगे, 4 A पे फर्स कीजिए, question base कर रहा है, अब क्या करना है, 4 A के अंदर तो बहुत सी list है, list हमें क इस page में मिलेगी, वो पता चल जाएगा, आपने याद किया होगा, उस page पे जाएंगे, उस पे आपको different situation बनी होगा, वो section है, हर, हर situation के section है, तो आपने पहले part question पढ़ा, question से पहुंचे part पे, part के page पे गए, तो देखा ये, जिस situation का जिकर कर रहा है, जैसे gift वाली situation है, ये इस सफ़े पे कहा लिखा हुआ है, ठीक है, जैसे long situation की situation है, इस सफ़े पे कौन सा section है, page नंबर से आपको, उस page नंबर पे जो list है ना, वो basically section है, उस से section पता चल जाएगा, आगे, उस section के आगे नहीं, fortunately, खुश किसमती से, उस ने हमें page नंबर भी दिया हुआ, हम उस page नंबर पे पहुँच जाएंगे, जैसे यहां पे मेरे सामने आया, page 68 पे part 3 है, चार्डर गांडर से प्रेक्टेस, इसमें देखे, section दिया है, section 300, 310, 320, 321, मैं देख लूँगा, exam में जो situation है, उस कि relate कर रही है, पहले मैं पहुचा, पार्ट पे, पार्ट से पहुचा, section पे, section से आगे 93 फर्स कीजिए, मुझे पता है 93 है, मैं page 93 पे पहुच गया, section के आगे paragraph, अब paragraph सुनने जिए, paragraph में different commentary है, कि अगर इस तरह हो, gift चोटा हो, यह कर लो, gift बड़ा हो, यह कर लो, gift देते को भी बता देगा, तो यह कर दो, वकिरा वकिरा, वकिरा, उस, उसकी different situation discuss की हुई है, उसी section के अंदर, gift की, जो maximum possibilities है, वागे paragraph में discuss की हुई है, हम part पे पहुच गे, section पे पहुच गे, अब इसके आप paragraph को समयने जा रहे है, paragraph में, paragraph तीन तरीकों से, draft किया हुआ उसने, यह ज जिस तरह आपके counting में होता था ना, और audit में, auditing standard आपने पढ़े हैं, auditing हाँ, ठीक है, auditing standard, उसमें आपने देखा होगा के, उसने requirements सारे इलादा की हुए हैं, और application material सारे इलादा की हुए हैं, और application वाले जो paragraph हैं, उनके साथ A लिख दिया हुआ है, वही style उसने यहां पे त लादमी है, ऐसे paragraph R से शुरू हो रहे हैं, R means requirement, इसका मतलब यह जो paragraph R से शुरू हो रहे हैं, वह हमारे लिए सबसे एहम है, practically, और सबसे एहम हैं, क्यों, यह हमने मरते मर जाना है, इस requirement को नहीं छोड़ना, लादमी पूरा करना, unless के law की तरफ से कुछ कहा जाए, जाहिर पता है, जब standards में और law में conflict होता है, लादमी पूरा करता है, तो requirement को लाजमी करता है, जैसे यह paragraph 114.1, इसके साथ R लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या, यह requirement है, इसको लाजमी हमने पूरा करना, फिर इस requirement के मज़ीद कुछ आगे, इस requirement से नीचे, और बाज उकात उपर भी explanation नेशन आरी होती, क्योंकि किसी requirement को समझाने के लिए, बाज उकात requirement को बता के फिर explain करना पड़ता है, और बाज इसका मतलब क्या है, और बाज उकात requirement से पहले context बनाना पड़ता है, एस situation में क्या करना है, यह करना है, यह requirement बता के आगे explain कर सकता है, तो normally requirement आकर yağने पेराग्र application material है वो basically requirement की explanation है application है नाम से जाहिर है वो कुछ examples हो रहा है बता कि हमें explain कर रहा हुता है यह paragraph A से शुरू हो रहा हुता है जैसे 114.1 उसके आगे A1 ठीक है 114.1 यह requirement का पैरा था यह basically paragraph नंबर यह होता है यह 114.1 और उसका status बता रहा है requirement वाला तो उसके बाद आगे यह 114.1 के आगे वन वन आगया यह इसका आगे फर्दर सब पैराग्राफ है यह बता रहा है इसका nature application explanation है तो कुछ paragraph required है वो R से शुरू होते हैं कुछ उस requirement की application है वो A से शुरू होते हैं और कुछ paragraph ऐसे होते हैं जो किसी specific requirement से relate नहीं कर रहे है वो general commentary होती है general commentary उसके साथ ना R लिखा जाता है ना A लिखा जाता है वो simple लिखा जाता है 120.2 तो आपने code of ethics को पढ़ते हुए number में नंबर एहम नहीं है यह तो सिर्फ मैं आपको इसलिए कहीं आप confused ना हो जा किसी के साथ हार लिखा से किसी के साथ हे लिए किसी कि कुछ भी नहीं लिखा यह इरिलिमेंट है एक्जाम में आपने देखना है situation किदर discuss हुई है situation के अदर है safe guard क्या है number क्या है यह लाजमी number तो इसलिए है क्या मै नमबर आपने कभी याद नहीं करने ये Delta प्रकाइंगें मैं लिखता हूं जैसे मैं यहाँ पर यहं लिखे वज़ी सीन कि नहीं करने किस लिखे हैं यह किसलिए लिखे हैं याद नही ताकि आप swear I लिखा हुआ है तो ये code of ethics का structure है जो मैंने आपके साथ share कर दिया आज आज आपने क्या करना है देखें आज मैं कोई लंबी चोड़ी assignment आपको नहीं दे रहा है सिर्फ आपको familiarize करवा रहा हूं code of ethics के साथ कि आपको पता चले code of ethics होता कैसे है और इसमें किस तरीके से हमने चलन है आज आपकी assignment सुन लेजिए आज आपने reading assignment दे रहा हूं आपको सबसे पहले जितने भी parts है सबसे हम assignment का हिस्ता है जितने भी part है 1, 2, 3, 4, A, 4, B इन के page number याद करने है और उन code of ethics के page number पे जाके list को सिर्फ पढ़ लेना है समझ आए ना है कोई tension नहीं है सिर्फ पढ़ लेन और क्या करना है उसके बाद part 1 में जो section मैंने आपको कहें हूँ है principle के या threats के इन section को जाके read कर लेना है कोई लंबे चोड़े section नहीं है तोड़ा सा material reading वाला है लेकिन 10-15 में reading कम read हो जाएगी reading करना है पता चले अच्छा इस तरीके से code of ethics बात करता है इसकी reading कर ली list याद कर ली threats की reading कर ली फिर इसके बाद हो सके तो यह कुछ paragraph है इनको आपने याद कर लेना है sorry read कर लेना इनको 120 यह शायद 0.682 होगा यह देख लीजेगा यह paragraph पर जाना है यह इसी concept से relate कर रहे है और जब यह reading कर लें जैसे फर्स कीजिए यह 120.682 है मैं जाओंगा कैसे 120 यह तर्तीब से code of ethics यह जानी 100 paragraph पहले आएगा 200 वाला उसके बाद 300 वाला उसके बाद 400 वाला उसके बाद तो मुझे पता चले है 120 अच्छा 120 में उसके बाद पॉइंट 6A2 और फिर 6A3 यानि यह 120 पॉइंट है 120 पॉइंट 6A2 पढ़ना है 6A3 और फिर 6A4 पढ़ना फिर 120 का 7 और फिर इसके बाद 7A1 7 भी पढ़ने और 7 के बाद 7A1 भी पढ़ने फिर इसके बाद 120.10 यह भी पढ़ने और फिर इसके बाद 10 का A1 और 10 A2 यह रीडिंग कर ले ताकि आप पैराग्राफ के साथ आपको पढ़ना आ जाए जब मैं आएंदर रैफर किया आगरू आपको पता चल जाए कि किस तरीके से अरेंजमेंट होती है और सिंपल क्वेस्टन सिंपल देखें हमने आज तकरीबन एक घंटे में कोड़ ओफएटिक्स का स्ट्रक्शर समझ लिया है लेकिन मैं चाहरा हूँ आपको थोड़ा सा कॉन्फिडेंस दूँ कि हम एक्जैम लेवल के क्वेस्टन करने के भी काबिल है यानि आज के लेक्शर में भी हमने एक्जैम मेटिरियल भी कवर किया है अभी शायद आपको थोड़ा सा मुश्किल लगे लेकिन यह क्वेस्टन इतने मुश्किल है नहीं एक दो के लावा उमीद है कि आप आसानी से कर लेंगे और जो आपको बिसकली मुश्किल है वो भी इस वज़े से क्योंके काफी अर्सा हो गया ना कोड़ फैटिक्स पड़ा हुआ है तो गैप आ जाता है इजी क्वेस्टन भी आपको फॉरी तोर पर सम्टाइम समझने आती लेकिन आपका मैं रिडिंग कर लें यह नोट कर लीजेगा यह फोकस करवा दीजेगा ज़रा यह कि यह क्लियर ली नजर आज़ें स्टोर्ट को कि यह क्वेस्टन कौन से प्रेक्टिस करने हैं अगर हो सके रिटन फार्म में करें रिटन फार्म में नहीं कर सकते हैं अब पढ़ लें लेकिन इसको करना जरूर है आपना ठीक है रिडिंग कर लें यह क्वेस्टन नमबर वन यह काम यह चाहिए था मुझे भी असास होगा कि क्वेस्टन नंबर भी मैंचिन कर देगा ठीक है यह वो शाहिद वो आपको जो एक्सल वाली शीड दिये तो कोड़ फैथिस के आगे क्वेस्टन नंबर भी मैंचिन होगा वरना जब आप पेपर उठाएंगे तो उसमें से आ कि प्रैक्टिस ही सही वैसे यह तो मेरी थोड़ी सी नाहिली है मुझे आपके क्वेस्टन पर मैंचिन कर देना चाहिए लेकिन कोई बात नहीं हम इसको भी प्रैक्टिस बना लेते हैं अपने कि ताकि हमें क्वेस्टन पढ़के पहचानना है यह कोड़ ओफैथिक्स का आय ठीक है उसमें जो अभी तक हमने पढ़ा है उसी में से क्वेस्टन पूछ रहा होगा कोई थ्रेट्स में से पूछ रहा हो कुछ प्रिंसपल्स कुछ कॉंफिदेंचलिटी या एक्सेप्शन या कुछ इस तरह का केस होगा बाराल तो यह है हमारा आज का लेक्ट्चर आज क लेक्ट्चर के एंड पे हमने आज के लेक्ट्चर में सीखा क्या हमने टॉप डाउन अप्रोच से कोड फैथिक्स को स्टार्ट किया है ठीक है कि पहले कितने पार्ट्स में सब डिवाइड है फिर हर पार्ट के अंदर कौन से से सेक्शन है उसकी लिस्ट हम मैंने सिरफ इवाइज करवा के मैंने आपको यह होम सेंटमेंट दी जो लाज़ देखे रोज का काम रोज करते जाएं ज्यादा नहीं है ठीक है लेकिन रोज का काम रोज करना लाजमी है ताकि आप कोड़ फैथिक्स साथ-साथ चलाते जाएं अब आपको बता हम इने कितने रहा गया पहला लेक्षर कल के लेक्षर में हम इंचाला इससे आगे चलेंगे अल्ला हाफिस